मोना सिंग और रक्षान्दा खान फिर से शूट कर रही है एक साथ मगर ये जसी जसी कोई नहीं कि किसी सीखल के लिए नहीं बलकि ये दोनों कर रही है एक स्पेशल फोटो शूट जूर्री डिजाइनर शाहीन अबास की नई फेस्टिव कलेक्शन के लिए मोना सिंग इन दिनों कोशिश कर रही है एक ग्लैमरस इमेज पाने की जसी का मेक ओवर होने के बाद भी मोना को जदा ग्लैमरस दिखने का मौका नहीं मिला और अब जब जूर्री डिजाइनर शाहीन अबास ने दिया मोना को ग्लैमरस दिखने का मौका तो वो थी काफी excited मोना के साथ रक्षंदा खान को भी इस collection का हिस्सा बनने का chance मिला और दोनों थी impressed शाहिन की collection से और मानती है कि ये collection है universal ये जो है collection इसमें मैंने दो चीजे करी हैं एक is the modern look and one is the stuff that we've been doing for the last one year which is doing really really well and वो काफी traditional है there are nice big pieces big you know big armlets we've done we've done neck pieces जसी जसी कोई नही के बाद मोना और रक्षंदा एक अंतराल के बाद एक साथ shoot करके थी excited और दोनों की क्वाइश है फिर से एक साथ काम करने की I hope कुछ आजाए I'm just waiting कि रक्षू मैं एक साथ फिर से काम करें because whenever we are together it's like house on fire it's party time with रक्षंदा actually मोना मुझे एक काफी interesting offer मिला है it's for a channel that's not based in India अभी उस पे सर्फ बाते चल रही है इंशाला अगर वो work out होता है तो वहाँ पर भी one of the major reasons for me wanting to do that show was के मोना के साथ shoot होगा मोना फिलाल होश कर रही है reality show जलक दिखला जागी जसी के बाद मोना को serials के offer तो कई आए लेकिन वो सास बहू से दूर ही रहना चाती है और रक्षंदा खान है जो सास बहू के बीच में ही काफी खुश है मैं सास बहू टाप serials नहीं करना चाते हूँ I don't think I belong there मैंने जसी एक एकदम अलग show किया हटके किया I want to do something different I want to do something जो लोगों ने अब तक नहीं देखा है हर एक्टर यहीं सोचता है कि उसे अलग-अलग तरह की रोल्स में ले ताके वो अलग-अलग तरह की चीज़े कर सके सास का रोल नहीं किया है अब तक बहू का रोल कर चुकियों मा का रोल कर चुकियों जसी जसी कोई नहीं में मोना और रक्षंदा के बीच भले ही राहो 36 का आपड़ा मगर इस फोटो शूट पर ये दोनों दिखी काफी करीब और एक ही जूलरी ब्रांड के लिए खीची गई इनकी ये तस्वीरे शायद शामिल हो जाए इनकी यादों की आल्बम में मिगना जोशी, जूम, मॉंबाई